मटर मश्रूम की सब्जी अच्छी तरह से सुखा कर इसे तेल में हम तल लेंगे यहाँ पर मैंने मस्टर डॉयल का यूज किया है आप जो कोई भी तेल खाते हो उसका ही हुजाप कर सकते हैं तो इस तरह से हम सारे मश्रूम को फ्राई कर लेंगे मश्रूम फ्राई हो चुके हैं इन्होंने तेल छोड़ दिया है और थोड़े से श्रिंक हो गया है तो अब हम इने अलग प्लेट में निकाल लेंगे मश्रूम हमने निकाल लिये हैं अब कढ़ाई में जितना फी ओयल बचा हुआ ये थोड़ा से जादा है तो मैं एक चमश तेल निकाल रही हूँ और बचे हुए तेल में हम थोड़े से खड़े मसाले डालेंगे यहां पर मैंने एक तेजबता पास से छे काली मिर्च, दो लॉंग, एक दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलाइची और एक छोटी इलाइची ली है इन सब को तेल में डालकर हलका साब कुछ सेकेंड के लिए रोस्ट कर लेंगे ताकि इनका अरोमा ओयल में आ सके अब इसमें एक चमश जीरा डालेंगे और जैसे ही जीरा चटक जाएगा हम इसमें दो प्यास डालेंगे प्याज को मैंने बहुत ही बारिक बारिक चॉप कर लिया है साथ ही साथ मैंने इसे चॉपर में चॉप किया था साथ ही मैंने इसमें एक इंच अद्रक का टुकड़ा और दो हरी मिर्ज भी चॉप कर ली थी तो अब हम इसे तेल में अच्छी तरह से fry कर लेंगे प्याज ताकि अच्छे से golden brown हो जल्दी से हो इसलिए हमने इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया है इससे जो cooking process होती है वो थोड़ी से तेज हो जाती है प्याज को अच्छी तरह से golden brown होने तक हम fry कर लेंगे प्याज अच्छी से भुन चुकी है अब हम इसमें डालेंगे चार टमाटर की प्यूरी यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज के टमाटर लिये थे साथ ही मैंने इसमें 7-8 काजू भी पीस लिये हैं काजू डालने से ब्रेवी में बहुत ही अच्छा क्रीमी टेस्ट आता है और इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा हो जाता है तो मैंने टमाटर के साथ ही काजू को पीस लिया था यहाँ मैंने दो प्याज ली थी और चार टमाटर लिये थे टमाटर को भी हम अच्छे से अच्छे से सॉफ्ट हो जाने तक भूना है टमाटर को हमें तब तक भूना है जब तक की यह ओयल ना छोड़ने लगे और अच्छे तरह से भूनना जाएं टमाटर ने टेल छोड़ दिया है इसका मुटत हमारा जो यह मसाला है प्यास टमाटर का यह बुन चुका है अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे यहाँ पर मैंने दो चमच दन्या आधी चमच हल्दी दो चमच किजन केंग पाउडर और एक बड़ा चमच कश्मीरी ल पापन देने के लिए पहले मैंने इसमें दो हरी मिर्च डाल दी थी तो इसलिए मैं यहाँ पर कश्मीरी मिर्च का यूज कर रही हूँ आप के पास जो भी मिर्चों, आप हो इसमें डालेंगे दो कप उबली हुई मटर यहाँ पर मैं क्यूंकि यह gravy कड़ाई में बना रही हूं तो मैंने उबली हुई मतर का इस्तिमाल किया है अगर आप कुकर में बना रहे हैं यह gravy तो आप कच्छी मतर का भी इस्तिमाल कर सकते हैं और कुकर में बस दो सीटी लगाएंगे तो मटर और मश्रूम अच्छी तरह से गल जाएंगे तो हम मटर को भी मसाले में अच्छी तरह से भून लेंगे लगवग एक से दो मिनट मटर को भी हम मसाले में अच्छी तरह से भून लेंगे और अब हम इसमें मश्रूम को डालेंगे जो कि हमने फ्राई करकर रख लिये थे तो मश्रूम को भी इस मसाले में अच्छी तरह कोट करेंगे पानी डालेंगे यहाँ पर मैंने एक कप पानी का इस्तिमाल किया है मुझे थोड़ा सा ग्रेवी गाड़ी चाहिए इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा कम पानी डाला है अगर आपको थोड़ी सी तरी वाली ग्रेवी चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और बढ़ा सकते है मसाले को पानी और मसालो को सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और अब इसमें हम डालेंगे स्वादानुसा नमक यहाँ पर मैंने डेट समच नमक डाला है इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ग्रेवी में थोड़ा सा उबालाने के बाद हम इसे ढखकन लगाकर स्लो गैस पर लगभग 10 मिनट के लिए कुक करेंगे और बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे यहाँ पर मैंने बीच बीच में इसे एक दुबार चला लिया थग्रेवी ताकि हमारा मसाला न जल जाए अब हम इसमें कसूरी मेथी डालेंगे कसूरी मेथी को थोड़ा सा क्रश करकर डालेंगे जिससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है साथी इससे थोड़ा सा क्रीमी टेक्शर देने के लिए मैं इसमें घर की फेटी हुई मलाई डाल रही हूँ अगर आपके पास फ्रेश क्रीम है तो आप वो भी डाल सकते है इससे एक बहुत ही अच्छा क्रीमी सा और एक रिच फ्लेवर आएगा आप चाहें तो इसमें आधा चमत चीनी का भी डाल सकते है यहाँ पर मैंने चीनी नहीं डाली है मैंने उस समय तो डालना मैं भूल गई थी लेकिन मैंने बाद में चीनी डाली थी जो कि कैमरे में शूट नहीं हुआ है चीनी हमेशा फ्लेवर्स को इनहांस करने का काम करती है इसलिए हमने आधी चमत चीनी भी मैंने इसमें डाली थी अब इसमें डालेंगे गरम मसाला जो कि हम आधि चमेश ढालेंगे और हराधनिया डालेंगे और इसे अच्छी तरह से mix करेंगे ताकि सारे flavors आपस में अच्छे से मिल जूल जाएं हमारी सबसी बन कर तयार है बहुत ही tasty बनती है इस तरह से ये सबजी और बहुत ही सिंपल रेसिपी है आप भी इस रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजे और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले साथ ही चैनल को सबस्क्राइब कर ले ताकि मेरे सारे नए वीडियो का नोडिफिकेशन आपके पास आजाए और आप मेरे सारे वीडियो को देख पाए फिर मिलते हैं नए रेसिपी के साथ तिल देन टेक केर और बबाए पास आपके पास आपके पास आपके पास